सबसे पहले तो मैं आप सभी चैनल्स का तहे दिल से पार्टी की तरफ से धन्यवाद करता हूं और मुझे शीर्ष नेतृत्व ने अपना आशीर्वाद देकर के जननायक जनता पार्टी की तरफ से सिरसा लोकसभा क्षेत्र से टिकट दे करके सिरसा की जनता के अंदर भेजने का काम किया। इसके लिए मैं अपने शीर्ष नेतृत्व का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी का, जो हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उनका धन्यवाद करता हूं। इसके साथ साथ हमारे पूर्व डिप्टी सी एम साहब श्री dushyant chautala जी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। पार्टी के प्रधान महासचिव श्री दिग्विजय सिंह चौटाला जी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। बहन नैना चौटाला जी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। और हमारे पार्टी के दूसरे जितने भी लीडरान हैं, नेतागण हैं, मैं उनका भी तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। और जो टिकट दे करके मुझे भेजा, मैं सिरसा की जनता को विश्वास दिलाता हूं कि हर वर्ग का आशीर्वाद लेकर के मैं एम पी के रूप में हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत में जाकर के मैं अपने सिरसा के लोगों की आवाज़ को बुलंद करने का काम करूंगा।
ग्राउंड लेवल पर JJP क्या मुद्दे लेकर चल रही है?
ग्राउंड ले पर लेकर के हमारी पार्टी प्रदेश स्तर के मुद्दे लेकर के चली हुई है, क्योंकि बहुत सी नेशनल पार्टी है, जो नेशनल पार्टी है वो नेशनल स्तर की अपनी बात करेंगे और हमारी पार्टी प्रदेश स्तर की है, तो जो भी हमारे स्टेट के डेवलपमेंट के काम होंगे तो उनको लेकर के हम लोगों के बीच में जाएंगे और उनसे प्रार्थना करेंगे।
कितनी बड़ी चुनौती मानते हैं, क्योंकि मौजूदा हालात में बीजेपी ने गठबंधन JJP से तोड़ दिया है और कुछ जगह लोग नाराज भी नजर आ रहे हैं आपसे।
जी जी, वो नाराज़ तो इसलिए नज़र आ रहे हैं लोग क्योंकि कोई भी जो सरकार होती है तो सबको खुश नहीं किया जा सकता। तो चाहे वो किसान है, चाहे वो आम आदमी है, चाहे वो युवा साथी है, चाहे और दूसरे, तो उनको सबको खुश नहीं किया जा सकता। लेकिन फिर भी हमारे नेता श्री dushyant chautala जी ने जो भी प्रदेश स्तर की आवाज़ होती थी, उस आवाज़ को विधानसभा में, चाहे वो हमारे बेरोजगार लड़कों की आवाज़ को उठाने का मुद्दा हो, चाहे लेडीज़ का तैंतीस परसेंट देने का मामला हो, या राशन डिपो में लेडीज़ को आरक्षण देने का मामला हो, बैकवर्ड को आठ परसेंट देने का मामला हो, तो हर तरफ से हमारे नेता ने आवाज़ को विधानसभा में उठाने का काम किया।
कांग्रेस और बीजेपी के सामने JJP कितना स्टैंड करती है लोकसभा चुनाव के मद्देनजर रखते हुए?
ये तो देखो, जिस पार्टी से भी आप लोग बात करेंगे पत्रकार साथी, तो कोई भी अपने आप को किसी भी पार्टी का कैंडिडेट है वो ये नहीं कहेगा कि मैं कमज़ोर हूँ।
हर एक कैंडिडेट ये कहेगा कि मैं जीतूंगा, लेकिन वो तो समय बताएगा, क्योंकि जिसको जनता का आशीर्वाद मिलेगा वो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत में जाएगा।
बात की जाए तो कल ही जो पांच सीटों पर टिकट अनाउंस हुई है, किस तरह देखते हैं पांच सीटों पर किस तरह चुनाव रहने वाला है जेजेपी की तरफ से?
हमारा बहुत बढ़िया चुनाव रहेगा, क्योंकि दूसरी पार्टियों को ये था कि भाई इनके पास कैंडिडेट नहीं है, इनके पास वर्कर नहीं है, लेकिन ये पार्टी तो फील्ड फील्ड की पार्टी रही है। चौधरी देवीलाल जी तो हमेशा वो गरीबों में जाकर के लोगों की आवाज़ को उठाने वाले नेता रहे। आज उन्हीं के पद चिन्हों पर डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी के आशीर्वाद से हमारे डिप्टी सी एम साहब हैं dushyant chautala जी और दिग्विजय चौटाला जी और पार्टी के अन्य नेतागण जाकर के अपने कैंडिडेट्स के लिए वोट मांगने का काम करेंगे। और केवल वोट मांगने का ही नहीं बल्कि उनको छत्तीस कौम का आशीर्वाद मिलेगा और हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत में एम पी के रूप में चुन करके दिल्ली के अंदर बैठने का काम करेंगे।
चुनाव प्रचार कब तक शुरू होगा?
हमारा तो आज मैं आया हूँ, मेरी पार्टी के जो भी लीडर हैं हम बैठ करके पार्टी के जितने भी हमारे सीनियर साथी हैं तो बैठ करके हम उसमें अपनी जो भी कार्य प्रणाली है हल्का वाइज अपने प्रोग्राम बनाएंगे और प्रोग्राम बना करके हम बहुत जल्दी ही लोगों के अंदर जाने का काम करेंगे।
चाबी आपके हाथ में आ गई है, लोकसभा का ताला खुल पाए नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल, पहले भी आ, वो इस बात की आवाज़ वो हमने उठाने का काम किया। अरे dushyant chautala जी के रूप में आप लोगों ने देखा कि हिसार से आ, हमारे नेताजी चुन करके गए तो उन्होंने जैसे ट्रैक्टर के रूप में जो भी नेशनल स्तर की पार्टी थी तो उन्होंने टैक्स लगाना चाहा था, तो हमारा हमारे नेता ट्रैक्टर को लेकर के हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत में लेकर के गए और उन्होंने आवाज़ उठाई किसानों की कि भाई ये ट्रैक्टर जो है ये किसानों का हथियार है, इसके ऊपर टैक्स ना लगाया जाए और उसको फ्री कराने का काम किया टैक्स को, तो हमारे नेता ने किया। और अब तो हम दस की दस लोकसभा की सीटों पर लड़ने का काम करने लग रहे हैं हमारी पार्टी, और मुझे विश्वास है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे एम पी चुन करके हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत में जा करके हम अपनी पार्टी की आवाज़ को बुलंद करने का काम करेंगे।
आप दावा कर रहे हैं कि जेजेपी ने किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए काफ़ी योजनाएं लागू की हैं, भले ही ताऊ देवीलाल को भी किसानों का मसीहा कहा जाता था, लेकिन अब हालात के हिसाब से जेजेपी का विरोध क्यों हो रहा है?
वो देखो, मैंने पहले भी बताया आपको, क्योंकि जो प्रेजेंट सरकार होती है तो उसमें सभी को खुश नहीं किया जा सकता और बहुत से ऐसे मुद्दे रहे हैं कि किसानों के पूरे पूर्ण रूप से वो नहीं पूरे हो पाए, लेकिन फिर भी हमारे नेता ने उनको पूरा करने का काम किया है और जो अधूरे हैं फिर हम किसानों को विश्वास दिलाते हैं कि आने वाले समय में हम उनके मुद्दों को, जो भी उनकी आवाज़ है उसको बुलंद करने का काम, उनके कामों को आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
बीजेपी के साथ से आज नुकसान हो रहा है आपको?
ये तो बीजेपी की उनकी अपनी सोच है, हमारे को कोई नुकसान नहीं है। बल्कि मैं तो इस बात का अपने आप को, हमारी पार्टी को खुशकिस्मती मानता हूं कि उन्होंने हमारे को ये छः महीने पहले ही अवसर दे दिया लोगों के अंदर जाने का। अगर एट ए टाइम हमारे को अगर ये अवसर देते, पार्टी अगर अलग करने का काम करते तो शायद हमारे को मौका ना मिलता, लेकिन आज हमारे को छः सात महीने पहले लोगों के अंदर दोनों पार्टी अलग करके जाने का अवसर दिया है। तो आज हम लोगों के अंदर जाते हैं तो लोग हमारे को ये विश्वास दिलाने लग रहे हैं कि भाई आप कोई बात नहीं, क्योंकि वो उनकी नेशनल स्तर की पार्टी है और हमारी स्टेट लेवल की है, तो इसलिए आप लोगों को हम ताकत दे करके फिर कोशिश करेंगे आप लोगों को आगे भेजें।